हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है target with AJAY SIR class में। आज मैं आपके लिए जो 48 नंबर लाइव क्लास हुआ था उसका मैं रिवीजन वीडियो लेके आया हूँ, ठीक है, जिसमें 25 मोस्ट इंपोर्टेंट Midwifery के क्वेश्चंस होंगे, ठीक है, और ये क्विक रिवीजन होगा, ठीक है। और यदि आपने अभी तक टारगेट विद AJAY SIR को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन डेली आपको मिल सके। और दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमसे जुड़ सके और वीडियो के अंत तक हमेशा बने रहें। तो चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आज का फर्स्ट क्वेश्चन होगा, अपरा यानी कि प्लेसेंटा का व्यास होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, 15 से 20 सेंटीमीटर प्लेसेंटा का व्यास होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन होगा, एमनियोटिक तरल की मात्रा होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, 1000 एम एल, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन होगा आज का, एमनियोटिक द्रव्य का पीएच होता है, तो ऑप्शन होगा आपका अम्लीय, बी होगा क्षारीय, सी होगा उदासीन, डी होगा अति अम्लीय। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्षारीय, ठीक है। अम्नियोटिक द्रव्य का पीएच क्षारीय होता है, ठीक है। इस वीडियो में हम केवल क्वेश्चन और आंसर बताते हैं, ठीक है, और इसमें हम लोग क्विक रिवीजन कराते हैं, ठीक है। और यदि आप अच्छे से, यदि आपने हमारे लाइव सेशन को 48 नंबर लाइव सेशन को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप प्लेलिस्ट में जाएं और उसको देख सकते हैं, उसमें आपको पूरे डिटेल तरीके से सारे क्वेश्चन को बताया गया है, ठीक है। चलते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन की तरफ। फोर्थ नंबर क्वेश्चन होगा, एमनियोटिक द्रव्य का घटक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, पानी 98% और प्रोटीन 2%, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन होगा, अपरा यानी कि प्लेसेंटा का गलत निर्माण कहलाता है, तो 5 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, प्लेसेंटा सरकमवलेटा, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन होगा आज का, एमनियोटिक द्रव्य का सुनहरा रंग किसकी पहचान है, तो सिक्स का राइट आंसर हो जाएगा option C, R H factor का, ठीक है। और यदि आप आंसर देना चाहते हैं तो प्लीज़ वीडियो को पॉज करेंगे और आप आंसर देके फिर आप वीडियो को चालू करके प्ले करके फिर से देख सकते हैं और वीडियो के अंत तक हमेशा बने रहेंगे। और यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दें, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेवन नंबर क्वेश्चन होगा, गर्भावस्था में निदान का कब नमूना लेते हैं, ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मध्य, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एट नंबर क्वेश्चन होगा आज का, वेजाइना यानी कि योनि का पीएच कितना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी फोर से फाइव। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन होगा, मेनार्च का मतलब होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, प्रथम ऋतुस्राव। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। टेंथ नंबर क्वेश्चन होगा, अपरा यानी कि प्लेसेंटा में सर्वाधिक पाए जाने वाली बीमारी है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इनक्रामट। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इलेवन नंबर क्वेश्चन होगा, मानव में पाए जाने वाला अपरा यानी कि प्लेसेंटा है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। ठीक है, डिस्क्लोइड, डिस्ट्यूट और हीमोकोरिल कोरियल जो कि मानव में पाए जाने वाले अपरा है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन होगा, प्लेसेंटा में स्टेम बिलाई की संख्या होती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी सत्तर यानी कि सेवेंटी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। थर्टी नंबर क्वेश्चन होगा, जन्म के समय अपरा की तरफ की तरफ जुड़ा रहता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, डेसिडुअला एपोइंजोओसम। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, गर्भ गर्भिस्थ शिशु का हृदय अपरा यानी कि प्लेसेंटा के द्वारा प्रति मिनट कितना रक्त पंप करता है? ठीक है, तो फटाफट करेंगे आप लोग इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 500 एम एल। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा फिफ्टी नंबर क्वेश्चन होगा आज का, सामान्यतः अंडाणु का आकार होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 130 माइक्रोन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन होगा, रज्जुधर्म की कौन सी अवस्था नहीं होती है? तो फटाफट करेंगे आप लोग इसका राइट आंसर। सिक्सटी नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, मेंस्ट्रुअल फेज। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन होगा, स्केन्स ग्रंथियां कहाँ पाई जाती हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मादा के मूत्र मार्ग में स्केन्स ग्रंथियां पाई जाती है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
एटीन नंबर क्वेश्चन होगा, बार्थोलिन ग्रंथियां पाई जाती हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है, योनि में। ऑप्शन डी यानी कि ओनी में, योनि में बार्थोलिन ग्रंथियां पाई जाती हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। गर्भाशय की कौन सी परत से अपरा यानी कि प्लेसेंटा जुड़ता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एंडोमेट्रियल, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन होगा, लेप्रोस्कोपी में कौन सी गैस उपयोग में लाते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option A CO two, CO two gas laparoscopy में प्रयोग में लाते हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन होगा, महिलाओं में सबसे अधिक कैंसर किस हिस्से में होता है? फटाफट करेंगे आप लोग ट्वेंटी वन नंबर का राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कर्विक्स में, ठीक है। महिलाओं में सबसे अधिक कैंसर कर्विक्स में पाई जाती है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कर्विक्स में कार्सिनोमा का कारण है। ट्वेंटी टू नंबर का राइट आंसर हो जाएगा option B, sorry option B right answer हो जाएगा इसका सिफिलिस, ठीक है, सिफिलिस राइट आंसर हो जाएगा इसका। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन होगा आज का, मायोमा क्या है? फटाफट करेंगे आप लोग इसका राइट आंसर, ठीक है, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गर्भाशय का ट्यूमर, ठीक है। और यदि आपने 48 नंबर, 48 नंबर लाइव वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ आप देख लें, उसी का ये रिवीजन वीडियो, ठीक है। प्लेलिस्ट में जाएंगे, ठीक है, प्लेलिस्ट में जाएंगे, उसमें आपको दिखाई देगा लाइव नर्सिंग के क्वेश्चन वाले दिखाई देंगे, Midwifery के, तो उसमें आप जाएंगे 48 नंबर लाइव वीडियो में, तो आ, यही वीडियो है वो, ठीक है, तो आप उसको देख सकते हैं, पूर्ण रूप से डिटेल में उसमें ये सब बताए गए हैं। चलते हैं 24 नंबर क्वेश्चन की तरफ। पार्टोग्राम है, तो फटाफट करेंगे आप लोग इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा option A graphical, graphical monitoring of foetal heart rate. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 25 नंबर क्वेश्चन होगा आज का, हवनर्स टेस्ट किसकी जाती है, ठीक है, हवनर्स टेस्ट में किसकी जांच की जाती है? तो फटाफट करेंगे आप लोग इसका राइट आंसर, और इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नपुंसकता में, ठीक है, नपुंसकता में हवनर्स टेस्ट की जांच की जाती है, ठीक है। और यदि आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दें और दोस्तों में शेयर कर दें, ठीक है। और यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार है, विजिट किया है या अभी तक अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर लें पीडीएफ के लिए, ठीक है। और वहाँ पे लाइव क्लास भी आपको मिलता है, लाइव टेस्ट भी होता है, ठीक है, और पीडीएफ, सारे वीडियो के पीडीएफ आपको मिलता है। Thank you for watching, have a good day, bye bye.